दूस्तो आज की इस वीडियो में हम आपो कुछ ऐसी कमाल के इन्विंशन्स दिखाने वाले हैं जो की अपने आप में काफी बहतरी इन टेक्नोलोजी रहती हैं तो शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की अपने इस पहले गेजिट के साथ अगर आप कहीं घोमने जाते हैं तो आपके पास एक छोटा सा कैरी बैक जरूर से होता है जिसमें कि आप अपना जरूरी समान वगेरा रख सकें जिसे की मोबाइल फोन और वालेट जैसी बहुत सारी इसी चीज़े होती है जिने की हमेशा अपने साथ रखना होता है जिसके लिए एक बैक का होना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है तो अगर आप चाहें तो इस तरीके के बैक को इस्तमाल कर सकते हैं जिसमें की छोटी छोटी चीज़े बढ़ी आसानी से आ जाती है इसे आपको अपने शोडर पर क्रॉस करके कैरी करना होता है जहाँ पर आपको अच्छा खासा प्रॉपर स्पेस मिल जाएगा जिसमें कि आप अपने मोबाइल फोन, वालेट या फिर इसी तरीके की चीज़े और भी रख सकते हैं इसकी कमाल की चीज़ तो ये रहेगी कि इसमें आपको एक इन बिल्ट पावर बैंक भी देखने को मिल जाती है जो की वायरलेस चार्जिंग को सपोर्ट करती है अगर आप कहीं जा रहे हैं ट्रैवल पर और आपकी डिवाइज़ डिस्चार्ज होने वाली हैं तो इस बैग में रखकर उसे बड़ी ही आसानी से चार्ज किया जा सकता है तो ये कमाल का feature देखने को मिल जाता है इस तरीके के छोटे से bag में जो की पूरी तरीके से weatherproof भी रहता है तो अगर आप भी चाहते हैं एक ऐसा छोटा सा carry bag जिसे कि हमेशा अपने साथ रख सकें तो ये bag मेरे हिसाब से काफी comfortable रहेगा आपके लिए हम इसे बहुत से लोगों की आदत होती है कि चेर पर बैठते समय हम अपनी पीट को हलका सा जुका लेते हैं जिसकी वज़े से अकसर हमारी backbone में दर्द भी होने लगता है तो एक तरीके से बैठने का तरीका ये सही नहीं होता है जिससे बचने के लिए posture character कर इस्तेमाल किया जा सकता है लेकि नॉर्मली जो posture character आते हैं वो उन्हें आपको अपनी body पर पहनना होता है जो कि कही न कहीं थोड़ा सा uncomfortable कर देने वाला होता है साथी गर्मी के मौसम में किसी भी तरीकी की heavy device को पहनना आपने आप में एक काफी ज़्यादे दिक्कत वाली बात भी होती है तो इससे अगर आप बचना चाहते हैं तो इस तरीकी के posture character को इस्तेमाल कर सकते हैं इस gadget की खास बात ये रहेगी कि इसे बस आपको अपनी table पर रखना होगा और इसमें cameras और sensors लगे होते हैं और जैसे ही आप हलका सा भी जुकते हैं तो फॉरन इसमें आपको एक beep सुनाई देगी जो कि कहीं न कहीं आपको सही से बैठने के लिए कहेगी ये ठीक वैसे ही काम करता है जैसे कि घर पर लोग आपको सही से बैठने के लिए टोकते हैं ये gadget भी ठीक वैसे ही आपके लिए टोकने का काम करेगा ये gadget आपके mobile phone से भी connect रहता है जिसमें की सारी details वगेरा भी होती है कि कितनी बार इस gadget ने आपके posture को correct किया है तो दोस्तो काफी कमाल की technology देखने को मिल जाती है जो की basic functions पर काम करती है लेकिन हमारी daily life में इसकी need एक next level पर होती है तो comment करके बताएगा कि अभी आप वीडियो देखते समय किस तरीके के posture में बैठे हैं एक दम straight होकर या फिर हलका सा जुखकर Car racing में दिल्चस्पी रखने वालों के लिए ये gadget बड़ा ही कमाल का होने वाला है क्योंकि इसका इस्तमाल करके आप अपनी racing skills को एक next level पर ले जा सकते हैं बहुत से लोग car racing में दिल्चस्पी रखते हैं जिसमें कि वो high speed tracks पर cars को दोडाते हैं अगर आप भी ऐसा कुछ करते हैं तो ये gadget आपको कमाल का experience देने वाला है ये एक तरीके का छोटा सा sensor होता है जिसे कि आप किसी भी car में install कर सकते हैं और जिसे भी आप पर race track पर दोडा रहे हैं तो ये उसकी पूरी information आपको mobile phone app पर available कराता है यानि कि कितने speed पर गए हैं या फिर time lapse अगरा भी आप इसमें create कर सकते हैं जो कि racing skills को improve करने में काफी जदा helpful रहेगा इसमें आपको multiple devices का support दे रखा होता है जिसे कि आप इसे अलग-अलग cars में इस्तेमाल कर पाएंगे और इसमें GPS भी inbuilt होता है जिसकी GPS positioning काफी जदा accurate होती है जिसे कि आपको एकदम accurate speed भी अपने mobile phone पर देखने को मिल जाएगी तो car racing सीखने के लिए आप इस तरीके के gadget का इस्तेमाल एक training gadget के purpose से भी कर सकते हैं जो कि काफी helpful रहेगा अगर आप अपने घर में cats को पालते हैं तो आपके घर में एक litter box जरूर से होगा और अगर नहीं है तो ये gadget आपको काफी interesting लगने वाला है ये globe जैसा दिखने वाला एक ऐसा litter box होता है जिसमें कि आपके pets द्वारा किया गया सारा wastage dispose हो जाता है इस globe जैसे दिखने वाले structure को आप rotate करा सकते हैं जिससे कि जो भी waste material होता है वो पूरा का पूरा इसके एक collection box में चला जाता है जिसे कि आप easily कहीं भी जाका dispose कर सकते हैं यानि कि अगर आप अपने pets को बहार टहलाने नहीं ले जा पा रहे हैं तो इस तरीके का litter box उनके लिए काफी ज़दा helpful रहेगा दोस्तो वैसे तो आजकल drones का इस्तेमाल काफी सारे कामों के लिए किया जाता है लेकिन अब मैं अगर आपको एक ऐसा drone देखा हूँ जिसका इस्तेमाल programming सीखने के लिए किया जाता हो तो जी हाँ दोस्तो ये gadget कुछ ऐसा ही होता है drones आपने बहुत सारे देखे होंगे लेकिन ये एक तरीके का mini drone होता है जो की पूरी तरीके से programmable होता है जिसे कि आप अपने computer या फे tablet का इस्तेमाल करके बड़ी ही आसानी से programm कर सकते हैं इसके साथ आपको एक छोटा सा remote control भी देखने को मिल जाएगा जिसे कि आप इसे control कर पाएंगे लेकिन अगर आप इस drone का इस्तेमाल करके coding सीखना चाहते हैं तो इसकी programs में जाकर आप काफी सारे और भी नए-नए programs एड़ कर पाएंगे इस तक इस्तेमाल कर सकते हैं वही crash prone होने की वज़े से अगर ये कहीं टकरा भी जाता है तो किसी भी तरीकी की कोई दिक्कत नहीं आने वाली है तो ये कमाल के features आपको देखने को मिल गए हैं इस कमाल के drone में जिसके लिए दोस्तो एक लाइक तो बनता है दोस्तो 3D scanning काफी ज़्यादा जरूरी होती है किसी भी prototype को reality में लाने के लिए प्योंकि जब भी किसी prototype को बनाया जाता है तो सबसे पहले उसको 3D में scan किया जाता है जिसके बाद उसके pros and cons को calculate करके ही उसे reality में लाया जाता है तो अगर आप भी कुछ ऐसा ही करते हैं और कुछ unique करना चाहते हैं तो इस्तमाल कर सकते हैं इस तरीके के 3D scanner को normally अगर आप 3D scanners को देखेंगे तो काफी ज़्यादा size में बड़े भारी भर कम भी होते हैं लेकिन दोस्तो ये एक तरीके का ऐसा handheld scanner होगा जिससे कि आप हातों में इस gadget को पकलके बड़ी ही आसानी से scanning कर पाएंगे जी हां दोस्तो size में ये इतना ज्यादा छोटा होता है कि आप इसे अपनी pocket में भी easily रख सकते हैं और जब भी आपको किसी भी object को scan करना है तो इसके software की मतल से उसे आसानी से scan किया जा सकता है वहीं दोस्तो ये आपको color scanning के features भी देता है जो कि इसे एक और advanced gadget बनाएगा इसके scanning prototypes का इस्तेमाल आप 3D printing में भी कर सकते हैं जो कि अपने आप में एक कमाल का experience रहेगा तो अगर आपको भी चीजे scan करने की जरूत पड़ती है अकसर या फिर अगर आप 3D printing में दिल्चस्वी रखते हैं तो इस तरीके की gadget को जरूर से इस्तेमाल करिएगा जो कि आपको एक अलग ही level की feel देगा दोस्तो अगर आप earbuds का इस्तेमाल करते हैं तो एक चीज़ तो आपने जरूर से feel करी होगी कि अगर आप रात के समय earbuds को कान पने लगाते हैं तो सोने में काफी ज़्यादा दिक्कार दाती है क्योंकि ज़्यादा तर earbuds का एक हिस्सा बाहर की तरफ रहता है जो कि सोने में बहुत ज़्यादा uncomfortable सा कर देता है तो बोस ने इसी problem को देखते हुए खास तोर पर एक ऐसे earbuds त्यार किये हैं जिने कि आप सोते वक्त भी इस्तिमाल कर सकते हैं जिना दोस्तो इन earbuds का डिजाइन कुछ ऐसा होता है जिसमें कि इन earbuds का सारा का सारा हिस्सा आपके कानों के अंदर की तरफ रहेगा जिससे की रात के सोते समय आपको किसी भी तरीकी की कोई दिक्कत नहीं होगी तो इसका इस्तमाल आप music listening के लिए कर सकते हैं या फिर calls वगरा अटेंड करने के लिए भी कर सकते हैं वहीं दोस्तो single charge पर लगभग आप इने 10 घंटों तक इस्तेमाल कर पाएंगे जो कि अपने आप में कमाल की बात रहेगी और इसकी sound quality का भी कोई जवाब नहीं तो अगर आपको भी Bose की sounds पसंद आती हैं तो इस gadget के लिए दोस्तो एक like तो बनता है दोस्तो अगर आप एक ऐसा चोटा सा compact सा camera चाहते हैं जो कि आपको professional grade की quality अबलेवल करा है तो ये gadget आपको एक बार जरूर से ध्यान से देखना चाहिए इस gadget की खास बात की रहती है कि ये एक तरीके का ऐसा digital camera रहेगा जो कि आपको बहुत सारे कमाल के option देता है ये size में बहुत चोटा होता है तो इसका इस्तमाल आप vlogging गेरकले भी कर सकते हैं साथी realistic way में अगर आप videos record करना चाहते हैं तो भी इसकी quality अपने आप में काफी लाजवाब रहेगी ये एक normal camera से काफी हटकर होता है क्योंकि यहाँ पर आपको 3D में record करने के features मिल जाते हैं जिसे कि आप videos को ना सिर्फ 3D में create कर सकते हैं बलकि उसे इसके साथ दिये गए एक magnetic attachments के जरीए दीख भी सकते हैं जाने कि इसके attachments कर इस्तमाल करके आप real में 3D वीडियो को record होते हुए देख भी पाएंगे तो काफी कमाल की ये technology देखने को मिली है जिसका इस्तमाल personal वीडियोग्राफी के लिए किया जा सकता है तो अगर आपको वीडियोग्राफी में बहुत ज़्यादा दिल्चस्पी हो या फिर अगर आप vlogging करना चाहते हैं तो इस्तमाल कर सकते हैं इस तरीके के cameras का जो कि अपने आप में एक वाकई काफी कमाल की technology है तो दोस्तो कमेंट करके बताएगा कि आपको ये cameras कैसे लगे हैं वही इस वीडियो का सबसे बहतरीन gadget आपके हिसाब से कौन सा रहा है ये बात भी आप हमें कमेंट करके जरूर से बताएगा चैनल को सबस्क्राइब करेगा वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा अगर आप वीडियो में दिखाएगे किसी भी gadget को खरीदना चाहते हैं ये फिर उसके बारे में और भी information चाहते हैं तो उनकी links आपको description box में देखने को मिल जाएंगे